हेलो दोस्तों, Oracle SQL developer video series में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखेंगे कि यदि डेटाबेस का पासवर्ड हमें चेंज करना हो तो SQL Developer में हम कैसे चेंज कर सकते हैं। ये पहला प्रोसेस से हम सीखेंगे। दूसरा प्रोसेस ये देखेंगे कि SQL Plus से पासवर्ड चेंज करना हो तो हम कैसे कर सकते हैं। दोनों प्रोसेस देखते हैं। जैसे मेरा ऑलरेडी एक डेटाबेस स्कीमा है, राइट। प्रॉपर्टीज में मैं जाके दिखा दूँ, डेटाबेस का नाम एच आर है, राइट। और इसमें मैं पासवर्ड अभी करंट पासवर्ड मैं डाल के इसे कनेक्ट कर लेता हूँ, राइट। सेव पासवर्ड कर देता हूँ, मैं टेस्ट करता हूँ, देख सकते हो कि सक्सेस हो रहा है, right. And I should be able to connect. Let's say कि मुझे इसका पासवर्ड चेंज करना है, राइट। इस डेटाबेस का पासवर्ड चेंज करना है, इस स्कीमा का पासवर्ड चेंज करना है। तो इसके लिए क्या करना होगा, आपको जो कनेक्शन है उसमें राइट क्लिक करें और रीसेट पासवर्ड में जाए, राइट। तो यहाँ पे आपको स्कीमा का जो नेम है वो दिख रहा होगा। अब करेंट पासवर्ड आपको देना है, तो करेंट पासवर्ड मैं दे रहा हूँ, राइट। उसके बाद उसके बाद आपको न्यू पासवर्ड देना है और फिर से न्यू पासवर्ड को दोबारा टाइप करना है कंफर्म पासवर्ड में, और ओके पर क्लिक करेंगे तो पासवर्ड चेंज हो गया, राइट। तो पहला प्रोसेस ये है। और दूसरा ये है कि SQL Plus का यूज करके, राइट। तो SQL Plus का यूज करके तब यहाँ सबसे पहले यूज़र नेम आपको एंटर करना होगा, जो कि मेरे केस में एच आर है। जो भी आपका यूज़र नेम हो वो एंटर करें। उसके बाद पासवर्ड, करेंट पासवर्ड से लॉगिन कर लेना है, राइट। तो मैं करेंट पासवर्ड दे के लॉगिन कर लेता हूँ, राइट। तो लॉगिन हो गया। अब आपको लिखना है पासवर्ड और एंटर प्रेस करना है। तो ये आपसे पूछेगा ओल्ड पासवर्ड, तो ओल्ड पासवर्ड आपको देना है और फिर न्यू पासवर्ड आपको एंटर करना है और फिर से न्यू पासवर्ड एंटर करना है और एंटर प्रेस करना है। तो आप देख सकते हो कि क्लियरली मैसेज आ रहा है पासवर्ड चेंज। तो इस तरह से दो प्रोसेस होता है जिसके थ्रू आप ओरेकल डेटाबेस का पासवर्ड आप चेंज कर सकते हो। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।